सुल्टानपूर पूर्वाचल के कुख्यात माफिया कहे जाने वाले पवन पांडी को अब जनता की खुब्याद आ रही है चनाव लड़ारने के बाद 5 साल बाद एक बार फिर पवन पांडी जनता के बीच पहुँचे हुली मिलन के बहाने उन्होंने इशारों इशारों में ही कह दिया कि वे जनता से राय लेकर शिवसिना से लोग सभा चनाव में ताल ठोक सकते हैं वहीं उन्होंने राजनीटिक शेत्र में 36 का आकरा रखने वाले बाहु बली बसपा गट बंदन के प्रत्याशी चंद्रबादर सिंग सोनू पर एक बार फिर निशाना साधा होली मिलन कारिक्रम के बहाने उन्होंने बसपा प्रत्याशी पर प्रहार किया अंबेकर नगरजीले के रहने वाले कुख्यात माफिया पवन पांडे सुल्तान पुरसीले से कई चुनाव लड़ चुके हैं एक बार विर्दान सभा चुनाव भी वेह जीते हैं लेकिन उसके बाद उन्हें लगातार हार का मुह देखना पढ़ा है इस बार भी पवन पांड में उतरने की घोशना कर सकते हैं बसपा के बाद वेहेज बार शिव सेना से चुनाव लड़ने की बात कह रहे हैं चौकाने वाला पहलू यह है कि इस बार वेह विकास नहीं बल्कि हिंदुत्व के बल पर चुनाव लड़ने की योजना बना रहे हैं तभी उन्होंने सागर प्राश्रम के पीठा धिश्वर मौनी महाराज और कई हिंदुत्प नेताओं को होली मिलन कारिक्रम में आमंतरन देकर बुलाया भी था वहीं उन्होंने दावा किया कि वसपा के पूर प्रत्याशी वसपा प्रत्याशी चांद शेव सोनू और उनके भाई यश्भद्र सिंग मौनों का राजनितिक कारियर खत्म कर देंगे में नाम लड़ा थे में नाम लड़ा के लिए लोगों का चैन कर रहा था उसमें से एक पहबीर पवन पांडे विठे जिनों ने राम मंदर के लिए कई बार जेल गए हैं रांक प्रमंजी जो नहीं रहे हैं उनके साथ हाप पलिदान हुए हैं इनको भाजपा को चैन करना का ये था इससे लाम मंदर बनने की लहर बनती और भाजपा की पहुमत से सरकार बन जाती पूरे प्रदेश में संदेश जाता एक ऐसा बिक्ति भी इस महारान में है जो राम मंदर के लिए अपने जीवन की पाजी रहा था कहीं न कहीं से बढ़ी चुप भाजपा ने कर दिया क्योंकि अगर उन्हें राम मंदिर के अस्था वालोगों के मत को ले राथा तो पवन पाने को चम्मान दे करके पलिस्ट रालता से वोट लिए जा सकते थे राम मंदिर के नाम पर भाजपा राज़नीद कर लहीं है लेकिन मेरी आस्था थी राम मंदिर को ले करके जिसको ले करके मैं 28 वर्षों से अनुस्ठांग कर रहा हूं चैट के नौरात्र में भी मैं 9 लागती पक राम लला के लिए जला रहा हूं इसने मेरा उत्यस तो राम मंदिर ही था उसके लिए आप उप्युक्त प्रत्यासी थे आपको अगर राम लला के नाम पर मत दिया जाता तो इससी तूरूप से राम मंदिर का विधेयक पास हो जात अगर भाटपा ने समय रहते हुए इन्हें सम्मान नहीं दिया कि करते ना दे वो उसकी बिश्थिती है लेकिन इन्हें एक सम्मानित दवस्ता देनी चाहिए और राम मंदर के लिए राष्टवात के लिए आतनबाद बिनाज के लिए इनको आगे दाना चाहिए अगर इस वे स्क्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें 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 और पैल आइकन को दमाएं ताकि आने वाला प्रतिय समझा सबसे पहले आप तक हुए